वेलकम टू माई नीव वीडियो तो इस वीडियो में हम क्या कवर करने वाले डिजाय स्टेट और करंट स्टेट क्या होती है टराफों में काफी इंपोर्टेंट टोपिक है एक जैंप पॉइंट ऑफ इस एंड जो फ्रेसर उनके लिए काफी कंफ्यूजिंग टोपिक भी है आप अपको लोड़ वेलेंसर बनाना एक कोटो स्केलेंग प्लाई तो आपने उसके लिए क्या किया एक टैंपलेट राइट किया और आपने देखा कि हमेरा उक है उसके बाद आपने अपलाई कर दिया तो अपलाई करने के बाद जो भी रिशॉर्स आए आपके एडिवेस तो जब तक मैंने राइट किया तब तक वह स्टेट मतलब की करन्ट नहीं थी वह जस्ट आपका एक टैंप्लेट राइट का रखा बट जब मैंने अप्लाई कर दिया और वह रिसोर्स अप्लाई होने के बाद प्रोपर्ली कंप्लीट दिखा जिए और आपके AWS कंसोल पर वह आपके AWS कंसोल पर या वट आपका प्रोवाइडर गिटब है या फिर आपका जी सेपी है AWS जो भी है आपका उसकी कंसोल पर वह रिफ्लेक्ट हो के आगे प्रोपर्ली डैट मिन्स वह आपकी करन्ट स्टेट का मतलब यह आप एक एक इसी टू इस्टेंस है यह मेरी स्टेट इसी टैम्परेट राइट के ला इसके कोडिंग यह की करंट स्टेट पर करंट स्टेट उस रिशोर्ट की रहें तो आए वोप आपको पता लग गया होगा कि अप्लाई करने के बाद जो रिशोर्स आपके रियल इंफ्रा में बन गए हैं तो प्रोविजन हो गया है यू कै करने का मतलब है अपने अपलाई किया था उस टाइम जो रिशोर्स आपके बने थे बढ़ाइट तो आपको आपको आई होप आईडिया लग गया होगा कि क्रंट स्टेट क्या होते है मैं एक्जेंपल डैमो भी दूंग काफी इंटरस्टिंग चीज़ों से कलियर हो हो यह है दुगो डित ऊब्लिफ नहीं चैने का मतलब है इस ट्रक्स्ट्राइब मालू कुछ चेंज करना है कुछ नया मतलब आपकोμεनme क्रिए टरमिनेट प्रोवूजर्वीजिन रिप्रोविजन व्टेवर मोडिफिकेशन चेंज जो भी करने रैइट वह बोला कि आ यह थे क्षुर यो उसके के लिए मैं क्या करने वाला हूँ देखो इसमें security group क्या है टेसे डिफोल्ट है राइट तो मैं क्या करता हूँ एक मैंने security group बनाया है तो आप भी बना सकते हो let me show you तो मैंने security group बनाया है यहाँ पे देखो एक security group कॉन सा बनाया है मैने है एपके लिए टेस्ट करके एक सिक्यूर्टी गुर्फ बना रहा हूं तो देखर मैंक एक सेक्यूर्टी गूर्फ बना लिए अब मैं इसको अटाके मैं। है test के साथ इसको attach कर रहा हूं correct तो assign कर देता हूं देखो test assign होगा तो आप basically क्या होना चाहिए basically होना यह चाहिए कि terraform का जब हम भी apply या plan करेंगे तो क्या करेगा तो backend में properly होना क्या चाहिए जो state file है वो क्या करेगी वो सब्सक्राइब करेगी plug-in से plug-in check करेगा कि यहां पर कुछ changes है अगर manually changes है तो क्या करेगा उसको manually manually changes को rollback करने का try करेगा right मतलब कि हमने manually change किया test का वो क्या करेगा default करेगा right तो basically approach यह होना चाहिए but क्या होता let's see तो मैंने क्या किया है यहां पर बता देता हूं default से मैंने manually change किया है terraform test जो security group है उसके साथ right terraform के लिए जो मैंने manually बना था security group पे साथ right let's see देखो यहां पर terraform state file में मैं एक बार दिखा देता हूं एक बार देखो security group क्या आपका default है correct तो मैं एक बार अभी apply करता हूं क्या होगा let's see terraform apply तो स्टेट फाइल को रिफ्रेश करता है या फिर अप्लाई करोगे वह भी मैं दिखाता हूं आपको जो यहां ट्राफिो यहां ट्राफोर्म रिफ्रेश करते हैं किया हूँ आप डेट हो यह अपने स्टेट क्वाइल अप डेट होग्या जो अपना default था नो मैनूली चेंज किया था वह क्या होता हो डी टैस्ट हो गया मतलब कहने का अपना भी मैं प्रोपर लिवह अपडेट नेस्ते फाइल में अप्लोड होगया तो प्लान करेंगे डॉन चाहिए तो जो आमने डिंड था वूर ळाता हुनो कि अप्लोड को ना चाहिए अर रहता है करते किया हूं कि वो बोलना कि terraform है जो उसका primarily function है कि modify करना, destroy करना, infra को बनाना to match the desired state, जो desired state है ना उसको match करना which is described in the terraform configuration, जो terraform के configuration में define है, right, terraform के configuration में define करने का मतलब क्या है, define करने का मतलब यह है कि यह recreate क्यों नहीं हुआ, क्योंकि जब भी EC2 के module में जाओगे तो इसमें क्या है, तो इसमें terraform का आपने कोई module right नहीं किया, किसके लिए security group के लिए, तो वो क्या कर रहा है, तो security group के साथ वो कुछ भी touch या फिर कुछ भी remove या add on नहीं कर रहा, किसके साथ करेगा, कहने का मतलब है, desire state किसके साथ play होगी, desire state उसके साथ play होगी या change होगी, जब आपने resource आपके terraform के configuration में define कर रखे होगे, otherwise वो उसको touch नहीं करेगा, चाहे आप manually कुछ भी change करो, add on करो, remove करो, उसको कोई configuration file में आपको define करना पड़ेगा, otherwise वो उसको ignore करता रहेगा, right, जैसे कि मैंने आपको दिखाया manually change करते हैं, तो basically अगर आप कुछ भी और resource change करते हैं, तो वो क्या होता, अगर manually, let me show you as well, एक बार practical दिखा देता हूँ, तो मैं आपको terraform के console से कुछ change करके दिखाता हूँ, जो अपने configuration का part है, जो configuration का part है, मैं इसको demo write कर देता हूँ, right, यह change मैंने क्या क्या है, जो इससे, वो इसको कर रहा है, replace, right, तो कहने का मतलब वो है, कि जो part आपका terraform का configuration का part होगा, right, तो वो उसी को change कर देखो, यह terraform के configuration का part था मेरा, but security group इसके configuration का part नहीं था, correct, तो उसको अगर manually change करोगे, तो उससे को impact नहीं पड़ने वाला, impact उस चीज़ का पड़ेगा, जो आपकी desire state में, आपकी configuration में, वो उसका part होगा, आपको basic idea लग गया होगा, कि terraform की desire state क्या होती है, और आपकी current state क्या होती है, तो एक बड़ ओड़ने तो current state मतलब जो apply कि आपने वो console के उपर reflect कर गया, मतलब आपके resource बन गए है, पुरे properly, तो वो उसकी current state होगी है, desire state का मतलब है, आपने कुछ भी changes करना है, right आपकी current state में, वो अगर आपको state file से manage करना है, तो that should be part of terraform configuration, तो वो terraform का template है, उसका पार्ट होना चाहिए, जैसे मैंने आपको demo दिया कि इसका एक security group का, था, वो security group इसका part नहीं था, तो उसके साथ उसने कुछ नहीं क्या, बट मैंने जब example दिया, कि इसका terraform tags का, तो tags इसका properly part था, तो वो उसको change कर रहा है, right, तो basic सा overall idea यही है, कि मतलब कुछ भी, आपको current state में, desire state से change करना, तो that should be the part of your template, template configuration, correct, इस वीडियो में इतना ही, मि झाम एक दो सुने करें